भाई वीडियो को छोड़ो ये बताओ वो क्या है जो हमारी जिंदगी का एक हिस्सा है मी यूए की अपडेट्स मी यूए के चम्चे तुझे और कुछ आता जाता है के नहीं दिमाग लगा सोच एक बार फिर्ट से और तेरी वीडियो से तंग आ चुके हैं हम मेरा नाम है रोहित तो आपको मालूम है या मी यूए की जो अपडेट्स है सभी चाइना में ही आती है वहीं पे सारी अपडेट्स बनती है उसके बाद ही जो है इंडिया में देखने को मिलती है तो यद सारी जो app application है उनकी भी updates वहीं पर आती हैं तो हम उन्हें install कर सकते हैं, try कर सकते हैं तो new security app की जो है वो update आई हुई है जिसमें new game turbo देखने को मिलता है तो आज की वीडियो में मैं आपको सारी information देने वाला हूँ, आप अपने device में without any root and all that कैसे ला सकते हैं तो आप अपना device चेक कर लीजिए, यह आपके device में काम करता है या नहीं, पर मैं आपको सारी information यहाँ पर देने वाला हूँ, पसंद आती है वीडियो लाइक जरूर कीज़ेगा, वीडियो के लाइक का target है 1000 likes का, I hope आप पुरा कर देंगे तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, अभी क्या हो रहा है, तो अगर यहाँ पर मैं get apps में जाता हूँ, तो me UI 30 में आप देखेंगे, यहाँ पर बहुत सारी updates आई हुई है तो एक update यहाँ पर देखने को मिली है, मैंने already update करके देख लिया था, तो यहाँ पर आप देखेंगे, security app की update आई हुई है तो हम इसे extract कर लेते हैं, तो आपकी information के लिए मैं आपको सब कुछ बता रहा हूँ तो new security app में जो है वो दोस्तो new game turbo देखने को मिलता है, तो यहाँ पर मैं आपको अभी दिखाता हूँ अभी जो इंडिया में है, तो आपको मैं दिखा देता हूँ अभी, तो अगर आप अभी जो है game turbo अपने इंडिया में जाते हैं, अभी मेरे device में कोई game install नहीं है अभी आपकी आपको यहाँ पर आपकी floating window देखने को मिल जाती है, तो यह है पुराना game turbo, तो जो नया game turbo है दोस्तों वो है यहाँ पर इसमें आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो है वो MIUI 12.5 है, तो यहाँ पर यह जो है इंडिया में officially यह चल रहा है, तो MIUI 13 में new game turbo जो है व आपको पुराना दिखाता हूँ, अभी आप देखेंगे, तो difference आप देख लीजिए, आपके सामने है, तो आप देखेंगे, यहाँ पर red में लिखा गया है, game turbo यहाँ पर ऊपर है, और थोड़ी बहुत minor changes की गई है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो यहाँ पर आप करेंगे, तो आपको performance mode मिलता है, और यहाँ पर थोड़ी सी layout यहाँ पर change की गई है, तो आप इस MIUI 13 का जो game turbo है, अपने device में कैसे ला सकते हैं, तो यहाँ पर simply आपने क्या करना है, आपको मेरे group में आना है, यह मेरा group है, यहाँ पर आपको APK मिल जाएगा, तो simply, तो आप, मैंने ओरड़ी जो है, वो download की हुई है, यह यहाँ पर ऐसी है, तो इसे हम install कर लेते हैं, तो यहाँ पर जादा time नहीं लगता है, अगर आपके device में यह install नहीं होती है, तो समझ लीजे का आपका जो device है, वो compatible नहीं है, तो आप रहने लीजे, तो simply आपने इसे open कर ले नहीं है, तो यहाँ पर कुछ जादा change नहीं होगा, सब कुछ वैसे का वैसा ही रहेगा, पर अगर आप फिर से जब गेम तरभो में यहाँ पर जाएंगे भी on हुआ है, तो अब यहाँ पर आप देखेंगे, अब जो game तर वो है, वो नहीं आ गया है, यहाँ पर जो है वो सभी डिवाइस में नहीं आएगा जिसमें आता है वो सिस्टम अपडेट के साथ ही आता है बाकी दोस्तों सब कुछ वैसे का वैसे ही है चलता है तो अगर आपको कोई इशू आ रहा है इस में सेक्योर्टी अप में तो आप सिंप्ली एप इंफोर्मेशन में जाएए तो एप के लिए बस इतना ही थैंक्स फो वाचिंग